नीन्द की कमी की कारण वा थका हुआ महसूस कर रहा है He is feeling exhausted due to lack of sleep मैं इतना थका हुआ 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 कि अपनी आँखे भी खुल कर नहीं रख सकता I am so weary that I can hardly keep my eyes open मैं इतना थका हुआ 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 कि अपनी आँखे भी खुल कर नहीं रख सकता I am so weary that I can hardly keep my eyes open मैं फिसल का गिली फर्ष पर गिर गया I slipped and fell on the wet floor मैं फिसल का गिली फर्ष पर गिर गया I slipped and fell on the wet floor दौड की दौरान वा थोकर लगकर गिर गया He tripped and fell during the run गिलास टेबल से गिर गया और चकना चुर हो गया The glass fell from the table and shattered मेरी पेंसिल गायब है मुझे इसे ढूंडना है My pencil is missing, I need to find it मेरी पेंसिल गायब है, मुझे इसे ढूंडना है My pencil is missing, I need to find it हमें टंकी को नियमीत रूप से साफ करना चाहिए We need to clean the tank regularly हमें टंकी को नियमीत रूप से साफ करना चाहिए We need to clean the tank regularly टंकी में पानी की मात्रा कम है The water level in the tank is low टंकी में पानी की मात्रा कम है The water level in the tank is low उसने ताले की चाबी खो दी है He lost the key to the lock हमें गेट के लिए नया ताला चाहिए We need a new lock for the gate हमें गेट के लिए नया ताला चाहिए We need a new lock for the gate उसने अपनी बाइक को सुरक्षित करने के लिए ताले का उप्योग किया तंकी नीचे से लीक कर रही है तंकी नीचे से लीक कर रही है वह हमेशा अपने कपडे थंदे पानी में धोती है शी आलवेशा अपने कपडे थंदे पानी में धोती है वाशिंग मशिन अजीब आवाज कर रही है The washing machine is making a strange noise Washing machine عجیب آواز कर रही है The washing machine is making a strange noise क्या आपके पास जिद्धी दाग हटाने के लिए कोई सुझाव है Do you have any tips for removing stubborn stains क्या आपके पास जिद्धी दाग हटाने के लिए कोई सुझाव है Do you have any tips for removing stubborn stains उसने अपने वादे को पूरा करने की शफत ली वह हमेशह अपने वादे निभाने के लिए जानी जाती है वा हमेशे अपने वादे निभाने के लिए जानी जाती है उसने उसे किये गए वादे की याद दिलाई खेल की दोरान उसे हलकी चोट लगी उन्होने लकडी में कीले ठोकने के लिए हाथावडे का उप्योग किया उन्होने लकडी में कीले ठोकने के लिए हाथावडे का उप्योग किया उन्होने लकडी में कीले ठोकने के लिए हाथावडे का उप्योग किया शेफ ने लहसुन को उसका स्वाद निकालने के लिए कूटा उसने ठकावाट के कारण अपनी आँखों को रगड़ा शेफ ने ठकावाट के कारण अपनी आँखों को रगड़ा She rubbed her eyes because she was tired तेज रौशनी से उसकी आँखों को दर्द हुआ The bright light hurt his eyes रोने के बाद उसकी आँखे लाल हो गए His eyes were red after crying रोने के बाद उसकी आँखे लाल हो गए His eyes were red after crying उसकी आँखों कर रंग अनुखा है जिसे हर कोई पसंद करता है उसकी आँखों का रंग अनुखा है जिसे हर कोई पसंद करता है उसे साफ देखने के लिए चश्मे की जरूरत है उसे साफ देखने के लिए चश्मे की जरूरत है he needs glasses to see clearly उसने एक प्लेट गिरा दी और वह तुक्डो में तूत गई he dropped a plate and it broke into pieces उसने एक प्लेट गिरा दी और वह तुक्डो में तूत गई he dropped a plate and it broke into pieces प्लेट एक धककन से धकी हुई थी, the plate was covered with a lid भोजन की बाद प्लेट खाली थी, the plate was empty after the meal मैंने प्लेट को रसोई में ले जाना भूल गया I forgot to take the plate to the kitchen मैंने प्लेट को रसोई में ले जाना भूल गया I forgot to take the plate to the kitchen Dinner party के लिए हमें और plates चाहिए We need more plates for the dinner party Dinner party के लिए हमें और plates चाहिए We need more plates for the dinner party क्या आप मेरी बैग ठूड़ने में मदद कर सकते हैं? Can you help me find my bag? क्या आप मेरी बैग ठूड़ने में मदद कर सकते हैं? Can you help me find my bag? मैंने अपनी बैग कार में ही छोड़ दी है I forgot my bag in the car मैंने अपनी बैग कार में ही छोड़ दी है I forgot my bag in the car मुझे इस यात्रा के लिए एक बड़ा bag चाहिए I need a bigger bag for this trip मुझे इस यात्रा के लिए एक बड़ा bag चाहिए I need a bigger bag for this trip आप फोन पर किसे बात कर रहे हैं आप फोन पर किसे बात कर रहे हैं। आपने सूपर मार्केट में किसे देखा। इस किताब का लिखा कौन है। क्या आप अब सोने जा रहे हैं। क्या आप अब सोने जा रहे हैं। मैं इतना थका हुआ था कि सोफे पर सो गया। मैं इतना थका हुआ था कि सोफे पर सो गया। अपको सोने से पहले काफीन से बचना चाहिए आपको सोने से पहले काफीन से बचना चाहिए उसने जल्दी अठने के लिए अलाम सेट किया He set an alarm to wake up early उसने जल्दी उठने के लिए alarm set किया He set an alarm to wake up early उसने भारी बॉक्स उठाते समय अपनी पीट को चोटिल कर लिया He hurt his back while lifting a heavy box उसने भारी बॉक्स उठाते समय अपनी पीट को चोटिल कर लिया He hurt his back while lifting a heavy box उसे अपने कटे हुए घाव के लिए टांके लगवानी की जरूरत है डॉक्टर ने घाव की साधानी पुरवग जाच की दॉक्टर ने घाव की साधानी पुरवक जाच की उसने सूजन कम करने के लिए बर्फ लगाई उसने सूजन कम करने के लिए बर्फ लगाई वो अपनी साइकिल से गिरी और उसके कोहनी पच खरोज आई वो अपनी साइकिल से गिरी और उसके कोहनी पर खरोज आई उसे आराम करने और भारी गतिवीधियों से बचने की सलाह दी गई उसे आराम करने और भारी गतिवीधियों से बचने की सलाह दी गई She was advised to rest and avoid strenuous activities क्या आपके पस इस फोन के लिए charger है? Do you have a charger for this phone? मेरा फोन वाइ-फाई से कन्यक्ट नहीं हो रहा है My phone is not connecting to the Wi-Fi मेरा फोन वाइ-फाई से कन्यक्ट नहीं हो रहा है My phone is not connecting to the Wi-Fi क्या आपके पास कुछ खाने के लिए है? Do you have something to eat? मैंने पूरे दिन कुछ नहीं खाया I haven't eaten all day उसे कुछ मीठा खाने की इच्छा हो रही है She is craving something sweet उसे कुछ मीठा खाने की इच्छा हो रही है She is craving something sweet मेरे पेट से आवाज आ रही है My stomach is growling मेरे पेट से आवाज आ रही है My stomach is growling उसने बहुत ज़्यादा खा लिया और अब उसे बीमार महसूस हो रहा है He ate too much and now he feels sick उसने बहुत ज़्यादा खा लिया और अब उसे बीमार महसूस हो रहा है He ate too much and now he feels sick खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा है There is nothing left to eat खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा है There is nothing left to eat उसने अपना homework जल्दी खत्म कर दिया She finished her homework quickly उसने अपना homework जल्दी खत्म कर दिया She finished her homework quickly उसने बस पकरने के लिए जल्दी दौर लगाई He ran quickly to catch the bus मैं आपकी email का जल्दी जवाब दूगा I will respond to your email quickly क्या आप इस समस्या को जल्दी हल कर सकते हैं Can you solve this issue quickly? क्या आप इस समस्या को जल्दी हल कर सकते हैं Can you solve this issue quickly? उसने सवाल का जल्दी जवाब दिया She answered the question quickly उसने सवाल का जल्दी जवाब दिया She answered the question quickly आज मैं काम पर नहीं जा सकता Today I can't go to work आज मैं काम पर नहीं जा सकता Today I can't go to work आज क्या खाने का प्लान है? What the plan for food today? अज क्या खाने का प्लान है? What the plan for food today? इस बार उसने फिर से वही गल्ती कर दी This time he made the same mistake again इस बार उसने फिर से वही गल्ती कर दी This time he made the same mistake again मैंने उसकी गल्ती को सुधार दिया I corrected his mistake मैंने उसकी गल्ती को सुधार दिया I corrected his mistake आपकी इस गल्ती की कारण सब को परिशानी हुई Because of this mistake of yours Everyone faced trouble आपकी इस गल्ती की कारण सब को परिशानी हुई Because of this mistake of yours Everyone faced trouble लंबी जात्रा करने के बाद उसकी हाला ठकी हुई लग रही है She looks exhausted after the long journey मैं पूरे दिन काम करने के बाद ठक गया हूँ I am tired after working all day मैं पूरे दिन काम करने के बाद ठक गया हूँ I am tired after working all day वह मेरे मुर्ख चुटकुलों पर हमेशा हस्ती है She always laughs at my silly jokes हमने इतना हसा कि हमारे पेट में दर्ध हो गया We laughed so much that our stomach hurt ध्यान रखें कि गिले फर्ष पर स्लीप होका गिर न जाए Be careful not to sleep and fall on the wet floor ध्यान रखें कि गिले फर्ष पर स्लीप होका गिर न जाए Be careful not to sleep and fall on the wet floor उचाई से गिरना खतरनाक हो सकता है Falling from a height can be dangerous उचाई से गिरना खतरनाक हो सकता है Falling from a height can be dangerous आख से नाखेले यह खतरनाक होता है Don't play with fire, it's dangerous आख से नाखेले, यह खतरनाक होता है Don't play with fire, it's dangerous मजबूत हवाओं के कारण आख तेजी से फैल गई The fire spread rapidly due to strong winds मजबूत हवाओं के कारण आख तेजी से फैल गई The fire spread rapidly due to strong winds वे अंगारे की आसपस इकठे होकर कहानिया सुनाते थे They gathered around the campfire and told stories वे अंगारे की आसपस इकठे होकर कहानिया सुनाते थे They gathered around the campfire and told stories वो अपनी पसंदीदा सबजी के साथ रोटी खाती है She eats chapati with her favorite vegetable वो अपनी पसंदीदा सबजी के साथ रोटी खाती है She eats chapati with her favorite vegetable बाजार में भीड बहुत थी There was a lot of crowd in the market बाजार में भीड बहुत थी There was a lot of crowd in the market कल में बाजार जा रहा हूं I am going to the market tomorrow मुझे बहुत खासी हो रही है I am having a lot of cough मुझे बहुत खासी हो रही है I am having a lot of cough खासी से उसकी आवाज बैठ गई है His voice has become harsh due to cough खासी से उसकी आवाज बैठ गई है His voice has become harsh due to cough उसे खासी से बहुत परिशानी हो रही है He is very troubled by cough उसे खासी से बहुत परिशानी हो रही है He is very troubled by cough उसके बाल सफेद हो गए है His hair has turned out क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ Can I help you with something क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ Can I help you with something आज आप किस बारे में बात करना चाहेंगे What do you want to talk about आज आप किस बारे में बात करना चाहेंगे What do you want to talk about वह बर्फ पर फिसल कर गिर गई She slept and fell on the eyes वह बर्फ पर फिसल कर गिर गई She slept and fell on the eyes वे अपने काम को जल्दी से खत्म कर लेते हैं They finished their work quickly वे अपने काम को जल्दी से खत्म कर लेते हैं They finished their work quickly मुझे जल्दी सोना है I need to sleep early मुझे जल्दी सोना है I need to sleep early उसने मेरी मदद नहीं की He did not help me मुझे पिछले हफ़ते चोट आई थी I got injured last week मुझे पिछले हफ़ते चोट आई थी I got injured last week हमारे पास बहुत समय नहीं है We don't have much time तुम्हारे बातों में आकर उसने यह गलती कर दी She made this mistake being trapped in your story तुम्हारे बातों में आकर उसने यह गलती कर दी She made this mistake being trapped in your story वह आजकल पैसे कमाने की धुन में रहता है He is obsessed with earning money nowadays वह आजकल पैसे कमाने की धुन में रहता है He is obsessed with earning money nowadays आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे आपको कुछ पता ही नहीं हो You are talking as if you know nothing about it आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे आपको कुछ पता ही नहीं हो You are talking as if you know nothing about it गीला तॉलिया बिस्तर पर मत रखो Do not put wet towel on the bed क्या तॉलिया बिस्तर पर मत रखो Do not put wet towel on the bed क्या तुम्हें लगता है पैसे पेड़ पर उखता है Do you think that money grow on the tree क्या तुम्हें लगता है पैसे पेड़ पर उखता है Do you think that money grow on the tree आइंद से वह इस तरह से नहीं बोलेगा As of now he won't speak like this क्या आइंद से वह इस तरह से नहीं बोलेगा As of now he won't speak like this क्या आपके पिताजी उपर अखबार पढ़ रहे है Is your father reading a newspaper upstairs क्या आपके पिताजी उपर अखबार पढ़ रहे है Is your father reading a newspaper upstairs चलो मान लेते हैं कि वह जूट बोल रही है पस सच क्या है Let's say that she is telling a lie बोल रही है पस सच क्या है Let's say that she is telling a lie But what is the fact उसे खाना बनाना नहीं आता और नहीं उसकी बहन को She does not know how to make food Nor does her sister उसे खाना बनाना नहीं आता और नहीं उसकी बहन को She does not know how to make food Nor does her sister उसने मेरी बातों को अंदेखा किया He overlooked my words उसने मेरी बातों को अंदेखा किया He overlooked my words तुम्हें अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए You should rectify your mistakes तुम्हें अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए You should rectify your mistakes उसने बहुत चतुराई से काम निकाला He handled the task very cleverly उसने बहुत चतुराई से काम निकाला He handled the task very cleverly जैसे ही तुम वहाँ पहुँचेो मुझे मेसेच करना Text me as soon as you get there जैसे ही तुम वहाँ पहुँचेो मुझे मेसेच करना Text me as soon as you get there जब तक तुम्ही जरूरत है तुँ मेरा laptop استعمال कर सकते हो You can use my laptop as long as you need it जब तक तुम्ही जरूरत है तु मेरा laptop استعمال कर सकते हो You can use my laptop as long as you need it अगर बारिश हो तो चाता ले जाना Take an umbrella in case it rains अगर बारिश हो तो छाता ले जाना तेक एन अंब्रेला in case it rains उसने अपने काम में धिलाई की He was lax in his work वो अपने बड़े भाई से बराबरी करना चाहता है He wants to compete with his elder brother वो अपने बड़े भाई से बराबरी करना चाहता है He wants to compete with his elder brother जब तक वह आया उसने अपना लंच कर लिया था By the time he arrived, she had her lunch तुम्हारे कॉल करने से पहले मैंने अपना नाश्टा कर लिया था I had my breakfast before you called me तुम्हारे कॉल करने से पहले मैंने अपना नाश्टा कर लिया था I had my breakfast before you called me वो बहुत कम गुसा होता है He rarely gets angry वो बहुत कम गुसा होता है He rarely gets angry ऐसे बहुत कम होता है This type of thing occurs rarely तुम अपना काम स्वैम करोगे You will be do your work yourself तुम अपना काम स्वैम करोगे You will be do your work yourself उसकी बात का बुरा मत मानो Don't mind his words उसकी बात का बुरा मत मानो Don't mind his words मैं तुम्हें ताना नहीं दे रही I am not taunting you मैं तुम्हें ताना नहीं दे रही I am not taunting you जल्दी आओ खाना परोष दिया गया है Hurry up Food has been served जल्दी आओ खाना परोष दिया गया है Hurry up Food has been served आपके पास मीथी चीज़े क्या है What sweet dishes do you have तुम्हें पास मीथी चीज़े क्या है What sweet dishes do you have तुम्हें परिशान हो रही हो You are getting worried for no reason तुम्हामतो कि तने बज़े उठते हो तुम्हामतो कितने बज़े उठते हो What time do you usually get up मैं अंग्राई ले रही हूँ मैं अंग्राई ले रही हूँ मेरा बैग पुराना हो गया है मैं बैग इस वर्ण आउट वो एक बहुत बड़ा टपोरी भी है रिया बहुत बड़ी फेकू है मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ कितने बजे तक तुम वहां पहुं जाओगे तुम्हे गुसा होने की बजाए बात करनी चाहिए थी वह कभी भी मेरी बात नहीं सुनता था मैं अगर तुम्हारी जगह होता तो यह ओफर ले लेता मैं पहले बीना चश्मा के पढ़ लेता था अब नहीं मैं पहले बीना चश्मा के पढ़ लेता था अब नहीं I could read without glasses before but not anymore कल शायद office ना जाना पड़े I might not have to go to the office tomorrow कल शायद office ना जाना पड़े I might not have to go to the office tomorrow वो हफ़ते में कभी न कभी फिल्म देखता है He always watches a movie sometime during the week वो हफ़ते में कभी न कभी न कभी फिल्म देखता है He always watches a movie sometime during the week चोर को पुलिस ने रंगे हाथो पकड लिया The thief was caught red-handed by the police चोर को पुलिस ने रंगे हाथो पकड लिया The thief was caught red-handed by the police उठो और जल्दी से तयार हो जा Get up and get dressed quickly उठो और जल्दी से तयार हो जा Get up and get dressed quickly तयार हो जा ता कि हम समय पर निकल सके Get ready so we can leave on time कुछ आराम करो क्योंकि तुम ठके हुए लग रहे हो Get some rest because you look tired कुछ आराम करो क्योंकि तुम ठके हुए लग रहे हो Get some rest because you look tired मैं हर दिन सुबह 9 बजे उठता हूँ I get up at 9 a.m. every day मैं हर दिन सुबह 9 बजे उठता हूँ I get up at 9 a.m. every day तुमने सच में मुझे निराश किया You really got me down तुमने सच में मुझे निराश किया You really got me down जल्दी से कमरे की अंदर आओ Get in the room quickly वह मुसीबत में पढ़ गया He got into the trouble वह यहां से दूर जाने का प्लान बना रहा है He is planning to get away from here वह यहां से दूर जाने का प्लान बना रहा है He is planning to get away from here अगर तुम आगे बढ़ना चाहते हो तो महनत करो If you want to get ahead, work hard अगर तुम आगे बढ़ना चाहते हो तो महनत करो If you want to get ahead, work hard मुझे से बात क्यों कर रहे हो Why are you talking to me? मुझे से बात क्यों कर रहे हो Why are you talking to me? मेरे लिए थोड़ी जगह बनाऊगे Will you make room for me? मेरे चिगरेट पीने पर आपको आपत्थी तो नहीं होगी Would you mind if I smoke? Would you mind if I smoke? कल मेरा जनमदीन था, yesterday was my birthday किसी भी तरह से हमें इस प्राब्लम का solution ढूढ़ना पड़ेगा Anyhow, we will have to find the solution of this problem किसी भी तरह से हमें इस प्राब्लम का solution ढूढ़ना पड़ेगा Anyhow, we will have to find a solution of this problem मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप अभी यहां से चले जाए I request you to go away from here right now मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप अभी यहां से चले जाए I request you to go away from here right now आपको अपने जीवन में एक पर हवाई यात्रक अनुभाव करना चाहिए You should go through the flight once in your life आपको अपने जीवन में एक पर हवाई यात्रक अनुभाव करना चाहिए You should go through the flight once in your life तुम्हारे चेहरे पर कुछ लगा है There is something on your face तुम्हारे चेहरे पर कुछ लगा है There is something on your face तुम्हारे किताबे बिखरी पड़ी है Your books are scattered around तुम्हारे किताबे बिखरी पड़ी है Your books are scattered around बात्रूम में फिसलन हो गई है The bathroom has become slippery तुम्हारे बैक से कुछ लटक रहा है Something is hanging from your bag तुम्हारे बैक से कुछ लटक रहा है Something is hanging from your bag खाने में मक्हियां बैट रही है Flies are sitting on the food खाने में मक्हियां बैट रही है Flies are sitting on the food एक घंटे बाद उसे होश आया He came to senses after an hour Translate it अंधीरा हो रहा है इसका answer प्कॉमेट में जरूर कते हैं वीडियो अच्छे लेगी तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करें थैंक यू